भाई राजस्थान अगर इस तरह की हरकतें करेंगी तो मैं बिल्कुल ये कह सकता हूं कि ये वो टीम नहीं है जो टॉप फोर में डिजर्व करती है जाना। MANAGEMENT को बिल्कुल नहीं पता लग रहा है कि वो इंटेंशनली अनइंटेंशनली कर क्या रही है। उसे अपने प्लेयर्स को कॉन्फिडेंस देना नहीं आ रहा है, जो हैं उनका कॉन्फिडेंस ड्रॉप कर रहे हैं, जो नहीं है, जो परफॉर्म भी नहीं कर रहे हैं, उन्हें जबरदस्ती जो है आप अपनी टीम के नुकसान के लिए प्रमोट कर रहे हो। मुझे नहीं लगता rajasthan royals टॉप चार में जानी चाहिए। करेंगे आज rajasthan royals के ऊपर बात। Pathetic management, pathetic decision featuring Riyan Parag से लेकर कुमार संगकारा से लेकर sanju samson आज इस cricket talk में। एक होता है कि आपकी टीम टैलेंटेड ना हो और आपको लिमिटेड रिसोर्सेज से जो है काम निकलवाना पड़ रहा हो, जैसे कि जीटी की टीम गुजरात टाइटंस, या आप कह सकते हैं सीएसके की टीम, जहां आपको लिमिटेशंस दिखती हैं, आपके पास बहुत बड़े-बड़े नाम नहीं है, बहुत बड़े कारनामे भी नहीं है, बट आप जो है उन रिसोर्सेज से इतना बढ़िया जो है प्रोडक्टिव जो है निकाल लेते हैं कि आप जो है डिजर्विंग होते हैं कहीं ना कहीं टॉप चार में भी और टॉप कंटेंडर बनने में भी, क्योंकि आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। यस, आपका एक आधा प्लेयर अगर परफॉर्म नहीं कर रहा, आप उसे कॉन्फिडेंस देते हैं, उसे और मोटिवेट करते हैं, और लकीली या आपकी जो है मेहनत के सदके वो प्लेयर परफॉर्म करने लग जाता है। बट जब बात आती है rajasthan royals की, ये बात उन पर बिल्कुल जो है सूट ही नहीं करती। राजस्थान रॉयल का एक ही काम है, गलत डिसीजंस किस तरह लिए जाएं, गलत डिसीजंस के साथ साथ उन गलत डिसीजंस को बैक कितना जो है बार बार किया जाए, सो that अपना पॉइंट जरूर प्रूव करने की कोशिश है, बट उसका रिजल्ट नेक्स्ट टू नील है। और जो ऑलरेडी परफॉर्म कर रहे हैं उन्हें किस तरह नीचे खींचा जाए, उनका कॉन्फिडेंस किस तरह खत्म किया जाए, यही है स्पेशलिटी आज की तारीख में rajasthan royals की MANAGEMENT की स्पेशली। इवन अब तो कैप्टेंसी में भी sanju samson की कहीं ना कहीं काफी चीजें एक्सपोज होने लग गई हैं। बात करेंगे सबसे पहले मेन मुद्दे पर, कल वाले मैच पर आए गुजरात और rajasthan royals की, उससे पहले इनकी हिस्ट्री जो है बात कर लेते हैं। rajasthan royals का बटलर जब तक चलता था या चलता है, rajasthan royals बैटिंग में बहुत आलीशान टीम लगती है या लगती थी। जब से बटलर ने अपनी फॉर्म जो है बिगाड़ी है, यार बटलर के उस तरह रन नहीं आ रहे हैं, rajasthan royals बिल्कुल स्ट्रगल करती दिख रही है। बट कोई बात नहीं, हमारा मुद्दा ये नहीं है कि एक टीम स्ट्रगल कर रही है, बैटिंग में अच्छा है या बुरा है, वो अपने फेजेस आते हैं बैट्समैन के एक टीम के। बट यहां पर हमारा मुद्दा, मेन मुद्दा ये है, वो ये कि rajasthan royals जो है MANAGEMENT के तौर पर Pathetic decisions ले रही है। कुछ दिन पहले से जैसे हम टूर्नामेंट में देख रहे हैं, सबसे पहले तो sanju samson जो है अपना नंबर तीन छोड़कर दूसरे प्लेयर्स को प्रमोट कर रहे हैं अपने नंबर पर। बहुत बढ़िया बात है, अगर आप एमएसडी होते, बहुत बढ़िया बात है, अगर आप अपने करियर के लास्ट फेज में होते तो हम भी अप्रिशिएट करते। बट sanju samson जी, आप MANAGEMENT का हिस्सा हैं, आप कैप्टन हैं टीम के, और आपको इंडियन टीम में जाना है या नहीं, या केवल और केवल आपके वो फैंस वो ज्यादा इंटरेस्टेड हैं आपको इंडियन टीम में देखने के लिए। कहीं आपकी भूख इतनी तो नहीं कि भाई मुझे कोई जानता नहीं था और ऑल ऑफ अ सडन मैंने जो है एक आधा मैच खेला, उसके बाद लोग मुझे पसंद करने लगे और जो है लकीली कह लीजिए मैं जो है कैप्टन बन गया साइड का। बस मेरी भूख यहीं तक है, क्योंकि करोड़ों रुपया तो आ चुका है और लाइफ सेट, रिटायरमेंट भी सेट हो चुकी है, तो हमें अब क्या करना है। तो अगर ये आपकी सोच है तो प्लीज मैं रिक्वेस्ट करता हूं ओपनली सबको बता दीजिए, आपके फैंस ही परेशान होते हैं जब आपकी सिलेक्शन नहीं होती है। तो पहले तो यहां से rajasthan royals की MANAGEMENT का जो है एक तरह से POOR डिसीजंस चल रहा था। फिर आपकी टीम जो है जरूरत से ज्यादा किसी प्लेयर को अगर बैक कर रही है, जिसे हम सिफारिशी या पर्ची भी कहते हैं, फीचरिंग रियान पराग, वो वाला ही इंसिडेंस किसी से छुपा नहीं है। इसके अलावा आप चेज करते हैं, जब यह चेज करने जा रहे थे, कुछ बातें मैं पुराने इंसिडेंट्स की ही कर रहा हूं, फिर मैं गुजरात वाले मैच पर भी आता हूं जो सबसे बड़ा जो है आप कह लीजिए final nail on the head वाला काम कर दिया है जिसने। तो चेस करते वक्त आपके पास प्योर बैट्समैन नीचे पड़े होते हैं, बट आप अपने जो है फिसड्डी प्लेयर्स को ऊपर प्रमोट करना शुरू कर देते हैं। तो इस तरह की सारी हरकतें आप करते आ रहे थे। अब आते हैं कल के मैच की, जिसने मतलब मेरा पाला ही जो है आर पार कर दिया। हम लाइव स्ट्रीम कर रहे थे उस वक्त, हम cricket का गेम प्ले कर रहे थे, एंड बिलीव मी अगर आपने वो स्ट्रीम नहीं देखी है जरूर जाकर देखना, मैं कोशिश करूंगा लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डालने का। मतलब आई कांट बिलीव, वो मेरा जेन्युइन रिएक्शन था और जिस तरह मैं आग बबूला हुआ था, हालांकि मैं कोई rajasthan royals का बहुत कट्टर फैन नहीं हूं, बट डिसीजंस बुरा लगता है बहुत जब हम cricket के फैन होते हैं, एक अच्छी गेम देखने लगते हैं और आप 40-50, आई थिंक 50-60 रन के आसपास आपकी केवल 4 विकेटें गिरी थी और उसके ऊपर आपका जुरेल पड़ा था, आपका हेटमायर पड़ा था, आपका बोल्ट भी पड़ा था। बोल्ट मैं इसलिए इंक्लूड कर रहा हूं क्योंकि बोल्ट से हम एसोसिएट करते हैं कि वो स्लॉग कर सकता है। तो आपके स्पेसिफिक तौर पर ये 3 प्लेयर्स पड़े थे, 10 ओवर हुए थे, कोई टेस्ट मैच आप नहीं खेल रहे थे, कोई 50 ओवर की गेम आप नहीं खेल रहे थे कि आपके MANAGEMENT में इतना पैनिक हो गया। आप क्या करते हो, आप एक इंपैक्ट प्लेयर का रूल जो है वो इंप्लीमेंट कर लेते हो। और इंपैक्ट प्लेयर भी कौन है आपका, सचिन तेंदुलकर नहीं रखा हुआ है इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर, आपने रखा हुआ है रियान पराग। तो आप रियान पराग को 50-60 रन पर जो आपकी 4 विकेटें गिर जाती हैं, आप ऑल ऑफ अ सडन उसे जो है ऊपर ले आते हैं। I mean how pathetic as a management decision it could be. इससे ज्यादा Pathetic डिसीजन मैं सोच भी नहीं सकता। आपने ना जुरेल को मौका दिया, ना हेटमायर को मौका दिया, आप सीधा जो है उनका कॉन्फिडेंस सोचिए ना कहां पर गया होगा। उनका कॉन्फिडेंस आप तहस महस कर रहे हो यह बताकर कि भाई तुम 2-4 ओवर्स के ही प्लेयर हो, बट हमारा सचिन तेंदुलकर जो हम मानते हैं रियान पराग, वो वहां पर जो है हमें लगता है ज्यादा बढ़िया काम कर सकता है। Poor decision, poor management decision. इसके अलावा एक चीज और मैं बताऊं, इस डिसीजन के साथ साथ कईयों को लगा होगा फिर क्या हुआ, मर ही रहे थे, इसमें क्या हो गया। नहीं, इसमें यह हुआ कि आपने इतनी चीजें प्रूव कर दी इस, इस एक, एक इंसिडेंस के ऊपर कि आप शायद एज अ फैन अगर सोचें तो आपके लिए ये अच्छी बात नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पर आपने ये प्रूव कर दिया कि आप जुरेल और हेटमायर पर भरोसा नहीं रखते हैं कि वो 10 ओवर खेल सकते हैं, आप उनके कॉन्फिडेंस को शैगर कर रहे हैं, उनके कॉन्फिडेंस को खराब कर रहे हैं। रियान पराग को आप वहां पर भेजकर कहीं ना कहीं अपना कॉन्फिडेंस तो दिखा रहे हैं, शायद आपको लगता है वो बहुत बड़ा स्टार है, बट आप कहीं ना कहीं दूसरों को एक गलत प्रूव करने के लिए भी ये डिसीजन ले रहे हैं। अगर वो रन वहां पर बना देता, और रन उसमें कोई ऐसे सौ नहीं बनाना था, अगर वो 40-50 रन भी वहां पर बना देता तो आप जो है एक पॉइंट प्रूव करना चाह रहे थे जो कि अननेसेसरली आप जो है प्रूव करना चाह रहे हैं। इसके अलावा सबसे बड़ी मुद्दे की बात, आप इंपैक्ट प्लेयर का रोल ले रहे हैं, आप डिफेंड करना था इसके बाद। अगर मैं इस टीम की MANAGEMENT हूं तो पहले तो मैं अपना भरोसा रखूंगा कि जुरेल और हेटमायर मुझे करके नहीं गए, वो सबको पता है, वो बात और है, बट मैं भरोसा रखूंगा कि वो दोनों प्लेयर्स जो हैं कहीं ना कहीं कर कर 140 150 तक मुझे लेकर जा सकते हैं। क्योंकि अगर आप 60 पर 4 विकेटें डाउन है 10 ओवरों में, तो आप एक्सपेक्ट करते हैं कि लास्ट 10 ओवरों में कैसे मर्जी कर कर 130 40 50 तक आप जा सकते हैं। इस तरह कोई रूल आउट नहीं कर सकता अपनी टीम को कि नहीं बनाएंगे। उस सिचुएशन में आप रियान पराग वाला डिसीजन लेकर यह बता रहे हो कि अगर हमारे 140-50 बन भी जाते हैं, एक तो आप कॉन्फिडेंस नहीं दिखा रहे हो, दूसरा अगर बन भी जाते तो इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर जो एक स्पिनर आपके पास था, जो एक आपने बॉलर लेके आना था इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर, अगर मैं गलत नहीं हूं तो एम अश्विन आपकी टीम में थे जो रिप्लेस करते एक सब्स्टिट्यूट प्लेयर के तौर पर, तो आप वहां पर क्लियरली दिखा रहे हो कि एक तो हमें उम्मीद नहीं है कि हम इतने रन बनाएंगे, और इतने रन बनाने के बाद आप जो है अपना वो बॉलिंग ऑप्शन भी खत्म कर रहे हो। तो जब आप बैटिंग करने जाते हो, बॉलिंग करने जाते हो, फील्ड पर जाते हो, आप लूजर्स अप्रोच नहीं रखते हो। ये एक लूजर्स अप्रोच थी और शायद इसीलिए मैं कह रहा हूं इतनी गलतियां किसी MANAGEMENT को माफ नहीं होती, और शायद इसीलिए अपने लास्ट पांच मैचों में से चार मैच हार कर rajasthan royals जो है कहीं ना कहीं प्रॉब्लम में घिर रही है। और मैं वाकई चाहूंगा ये MANAGEMENT जीतना डिजर्व नहीं करती है, और इस तरह के Pathetic डिसीजंस तो माय गॉड आप ले भी कैसे सकते हैं। आप टीम का कॉन्फिडेंस खराब कर रहे हैं ऑल इन ऑल, और कहीं ना कहीं sanju samson एक वीक कैप्टन के तौर पर, और अगर ये कंप्लीटली sanju samson का डिसीजन है तो उनकी कैप्टनसी लिटरली जो है ऑफ द फील्ड भी एक्सपोज हो रही है, स्ट्रेटेजी वाइज भी एक्सपोज हो रही है, और ऑन फील्ड तो हमने लास्ट मैच में देखा ही था जिस तरह होल्डर को उन्होंने बॉलिंग वगैरह करवाई थी वो वहां पर एक्सपोज वैसे ही हो गई थी। तो rajasthan royals की MANAGEMENT बहुत POOR MANAGEMENT एक तरह से कही जाएगी। जरूरत से ज्यादा सिफारिशी प्लेयर्स को या तो वो प्रमोट कर रही है या अनइंटेंशनली उन्हें वाकई लग रहा है कि वो इतना टैलेंट है जो हमें अभी तक नहीं दिख रहा है, बट आप जो है बैक उस प्लेयर को करते हो जिसकी कंसिस्टेंसी हो, और आप अपनी स्ट्रेटजीज को इस तरह ध्वस्त नहीं करते हो और कहीं ना कहीं अपनी टीम का कॉन्फिडेंस इस तरह खराब नहीं करते हो। So a poor management, poor decision makers, poor captaincy, सब कुछ MANAGEMENT की तरफ से पुअर। और I will be surprised कि अगर ये वाकई टॉप फोर में अब जाती है, हालांकि ये अभी टॉप फोर में डेफिनेटली है, बट बहुत ज्यादा वक्त नहीं लगेगा कहीं ना कहीं बाकी टीम्स को ओवरटेक करने में। और I would wish कि ये जो आपकी टीम है वो नौवें नंबर पर जो है डिजर्व करती है अगर मेरी आप माने, क्योंकि ये मैनेजमेंटल डिसीजंस जो हैं ये ओवरनाइट ये ठीक नहीं करने वाले, बिकॉज हमने बहुत देखा लास्ट टाइम हमें लगा कि अभी इन्होंने अपना बैटिंग लाइनअप ठीक कर लिया है तो शायद ये सुधर चुके हैं, बट नो, ये सुधरने वाली चीज़ों में नहीं है। और कहीं ना कहीं सॉरी राजस्थान, आपकी बहुत रिस्पेक्ट थी, आप बहुत बढ़िया कर रहे थे डिस्पाइट आपके डिसीजंस इस तरह के पुअर थे, बट ये डिसीजंस जो MANAGEMENT अभी ले रही है वो दिखा रही है कि हम ढीठ हैं और हम जो है किसी की सुनने नहीं वाले, चाहे लोग सही भी बोल रहे हों। और इस तरह के मैनेजमेंटल डिसीजंस वाकई जो है फील्ड पर तो आपको दिखाएंगे आपको किस तरह लूज कर रहे हैं। हाँ, आपका बटलर अगर चल जाए तो आप कह सकते हैं जीतना शुरू कर दें, बट आपकी MANAGEMENT जो डिसीजंस ले रही है they don't deserve to win, they are pathetic and poor management. और ये मेरी पर्सनल राय है और I am sure मैं नहीं देखना चाहूंगा टॉप फोर में rajasthan royals अब इस टूर्नामेंट में। नेक्स्ट टूर्नामेंट में नई MANAGEMENT के साथ आइएगा, नई स्ट्रेटजी और सही स्ट्रेटजी के साथ, तभी मजा आएगा। कई लोग कह सकते हैं कि तुम कौन होते हो राजस्थान की MANAGEMENT में बोलने के लिए, तो मैं हूं एक cricket फैन और cricket फैन के तौर पर हम यहां पर बातें करते हैं। और अगर आपको पीड़ा होती है that means you are not a cricket fan, आप बस अंधभक्ति करते हैं किसी ना किसी की। तो अगर आप जो है सच्चाई सुनना चाहते हैं और cricket फैन हैं, कम ज्वाइन मी, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अपनी राय कमेंट सेक्शन में बताइएगा क्या मैं सही हूं या मैं बहुत सही हूं। धन्यवाद।